सुन, आराम से, हाँ ठीक है, किसी तरह ठंटे दिमाग से मैनेज करना, ओके मामी, कहां जा रही हो तुम लोग, पार्टी में, हमने बताया था ना, ममी, ये सब क्या है, ममी बोटा ये डूएंग, ये लकीर दिखनी नहीं चाहिए, इसे मिटादू, क्या ममी, ये पागल, दिखाई नहीं देरें का मतलब है, कपड़ इसके ऊपन नहीं होने चाहिए, पार्टी ममी, ये लाइन क्लोज होगी, तभी वो डोर ओपन होगा, जान्दू, यहाँ, जाना है मैडम, फ्राइडे नाइट, अरे बापरे पार्टी में क्या, हाँ, आप त कम, वाव, एड्रेस तक पहुंचते पहुंचते ड्रेस चेंज हो गया, अगर ज्यादा बोले तो तुम्हें चेंज कर दूंगी, तो तुम्हें इसे बाते क्यों कर रही हो, इसे समझाओ ना मैडम, चंदू, खाना खाखर गाड़ी में वेट करना, हाँ, जाए, जल्दी च कि झाल । मैं किसी को धूंडते हुए यहां आया हूँ क्या वो मैं हूँ क्या रुकु नाम की लड़की यहीं कहीं लगता है वो हमें तुन रहा है हमें की दूनदेगा मजे कर रहा है क्या में खुबसूरत नहीं हूँ खुबसूरत हो ना तुम्हारा नाम क्या है चंदू मेरा नाम चंदू तुम्हारा इरादा क्या है चंदू देखिए मैं उस टाइप का नहीं हूँ तो के इसका मतलब हम उस टाइप के हैं बिल्कुल नहीं यह क्या है इसका टेश्ट बहुत बुरा है वाटका क्या तुम्हें दूर चाहिए है क्या एक अलफाज में अपने आपको घलत साबित कर दे तुम्हें ये शौक भी है क्या रुको ममी को बताते हैं सिली गर्ल रिसेंटली हम लोग एक पार्टी में गए थे घर से निकलते वक्ट दीसेंट किसम के कपड़े गाड़ी से उतरते वक्ट दूसरे कपड़े ये बात तुम्हारी मम्मी को नहीं पता है अब मैं तुम्हें एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ एक लड़की को एक जिनी लैंप मिल गया जिनी लैंप मतलब जिसे रगड़ते ही जिन बाहर आते हैं जिन बाहर आते उसने लड़की को कहा मैं तुम्हें एक वर देता हूँ लेकिन एक कंडिशन है जो भी तुम मांग उसने उस जिन से बोला, मुझे बस एक लाइट सा हार्ट अटेक दे दो, तो फिर सोचे उसके बाद क्या हुआ, तो उसके हस्बन को दस गुना ज्यादा बड़ा हार्ट अटेक आया होगा, सो ब्रेलियंट हा, नहीं, लड़कियां खुद को बहुत होशयार समझ कर सबसे बड कूफी करती है, एक्चुली, दस गुना और लाइट हो जाता है, देख, तुझे चलना होगा, नू अधर ऑप्शन, जाना है क्या, नहीं, अरे, क्यों भारा तुमने चंदू, इंदू जी, अगर कोई लड़की से बत्तमीजी करेगा, तो यही हशर होगा ना, पर कहीं तु ड्राइवर, चंदू, आओ, अरे, ड्राइवर हुआ तो क्या हुआ, इंसान हो ना, मुझे नाम से पुकारो, बोईज, दुबारा ऐसे हरकत बिलकुल नहीं करना होगे, चलिए, आईए, आईए, हुआ थे वोगे, हुआ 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 ।ब लगुँ एंए क्ट बढ विघजाए कर वे, कर दो! कर दोदें! कर दोदें! जाओ अपने बहन को लेकर आओ उसके साथ और भी लोग हैं चिंदू लड़कियों को या तो आसु भाना आता है या हमारे आसु निकालना उसके साथ लोगे तो क्या हुआ आपके साथ मैं हूँ ना मेडम जाओ जाकर उसे लेकर आओ जाओ यह बताओ कौन थे बोलो मुझे नहीं पता डैडी उसे देखोगी तो पहचान पाओगी भया पुलिस कंप्लेंड करो हाँ उन्हें ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए पुलिस कंप्लेंड से क्या हो सकता है क्या नहीं यह मैं अच्छी तरह जानता हूं एक लॉयर होने के नाते कर लगाने से कुछ हासिल नहीं होग इंविटेशन देने के टाइम पर इंवेश्टिकेशन नहीं करना चाहिए करेक्ट सर इस बात को देखकर अंदेखा करना ही अच्छा है चंदु ने हम पर कोई अहसान किया है ये सोच कर उसे सम्मानित करना ठीक नहीं रहेगा चंदु कहा है? उसे कुछ हुआ तो नहीं न उसने ही तुमारा उन गुंडों को उसे क्या होगा? बहुत नेक इंसान है आज दूसरी बार उसने मेरे दिल को बचाया है, तुमने कहा था ना कोई डॉक्टर का रिष्टा आया है, ज़रा बुलाओ उसे, ठीक है भईया जब मेरे पापा उसे में रहते थे, तो वो भी बिलकुल इसी तरह, लाठी को जमीन पर पीटते थे मेरी आदत भी बिलकुल वैसी ही ये कहकर, मेरे भईया मुझे चड़ाते थे, उनका भी एक प्यारा सा बेटा था, बहुत शरारती, अगर ड्राइवर को फुल टैंक करने के लिए कहा चाये, तो बिना पैसे लिए चाबी लेकर नहीं चाते, ये बात उसे नहीं बता, तुम्ह तुम्हारी आवाज बिलकुल तुम्हारे दादा जैसी है, फिर भी मैं तुम्हें नहीं पहचानूंगी यही समझ रही था ना, हाँ, मेरा कलेजा तुम्हारे दादा की तरफ पत्तर का नहीं है, घुस्से में वो अपने घर से, अपनी ही बेटी को बाहर निकाल सकते, लेक कहने पर मैं वहाँ वापस चली जाओंगी यही सोच रहे हो, हा।